Hey movie watchers, आज रात हम सुनने वाले हैं El pacto मूवी की कहानी। ये एक Spanish horror movie है, जिस मूवी में हमें ये दिखाया गया है कि माँ बाप अपने बच्चों के प्यार के लिए सही और गलत में कितना फ़र्क भूल सकते हैं। सो दोस्तों, बिना किसी टाइम वेस्ट के हम लोग सीधा इस फिल्म की कहानी को सुनते हैं। कहानी की शुरुआत होती है मोनिका नामक एक लेडी के सपने से, जहाँ पर वो ये देखती है कि उसकी बेटी क्लारा की तबीयत काफ़ी ख़राब हो चुकी है और वो ऑलमोस्ट मरने वाली है। लेकिन तभी अचानक मोनिका की नींद टूट जाती है। मोनिका पेशे से एक लॉयर थी और वो अपने हस्बैंड एलेक्स से सेपरेट हो चुकी थी, लेकिन अभी भी उन दोनों में काफ़ी अच्छा दोस्ती है। उसी रात हम एलेक्स को देखते हैं, जो कि एक पुलिस ऑफिसर था और वो एक केस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। एक्चुअली एक लेडी नाइन्थ फ्लोर से कूद कर सुसाइड कर लेती है और उस सुसाइड का एकमात्र चश्मदीद गवाह था उस लेडी का बेटा फ्रान। कोइंसिडेंटली दोस्तों, फ्रान क्लारा का स्कूल का ही एक स्टूडेंट था। एलेक्स और दूसरे पुलिस ऑफिसर फ्रान से बातें ही कर रहे थे, लेकिन तभी वहाँ पर एक अजीब घटना घटती है। फ्रान की माँ जो नाइन्थ फ्लोर से कूदकर मर चुकी थी, वो अचानक जिंदा हो जाती है। डॉक्टर्स भी बिल्कुल चौंक जाते हैं और ये बताते हैं कि फ्रान की माँ अब बिल्कुल हेल्दी है। दूसरी ओर हम क्लारा को देखते हैं, जिसे किसी तरह की बीमारी थी और वो नॉर्मल दूसरे बच्चों से एकदम अलग थी, कमज़ोर थी। इसी के चलते उसकी माँ उसे लेकर काफ़ी ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव थी। और तो और क्लारा की माँ क्लारा को स्कूल के एनुअल ट्रिप में ही भेजना नहीं चाहती थी। एक दिन क्लारा उसके माँ के बिना ही स्कूल जाती है और उसे रास्ते में मिलता है फ्रान। फ्रान उसे अपनी कार में बैठाता है और उसे कहीं लेकर जाता है। शाम को जब मोनिका घर आती है, उसे घर पर क्लारा नहीं मिलती। वो यहाँ वहाँ ढूंढती है, लेकिन उसे क्लारा घर पे कहीं भी नहीं मिलती। वो उसके डैड एलेक्स के पास जाती है ये सोचकर कि शायद क्लारा अपने डैड के पास चली गई हो, लेकिन क्लारा वहाँ पे भी नहीं थी। एलेक्स क्लारा का मोबाइल ट्रैक करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन कुछ भी नहीं मिल रहा था। तभी मोनिका के फ़ोन में एक कॉल आता है। क्लारा हॉस्पिटल में एडमिट थी और वो कोमा में थी। उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा सीरियस थी। डॉक्टर बताता है कि क्लारा की हालत जैसा है, उसका बचना शायद नामुमकिन है। किसी को नहीं पता था कि क्लारा के साथ क्या हुआ था और तो और उसका मोबाइल और बैग भी मिसिंग था। उस रात जब मोनिका क्लारा के साथ थी, तभी कमरे में फ्रान आता है। मोनिका को नहीं पता था कि क्लारा लास्ट टाइम फ्रान के साथ थी, तो मोनिका फ्रान के साथ काफ़ी नॉर्मली बात करती है और उसे क्लारा के पास बैठने को बोलती है। मोनिका थोड़ी देर के लिए वॉशरूम जाती है और तभी वो देखती है कि उसके फ़ोन में क्लारा की तरफ से मैसेज आ रहा है और एक लोकेशन भेजा गया है। मोनिका जैसे ही क्लारा के रूम में आती है, वो देखती है कि फ्रान वो मैसेज उसे टेक्स्ट कर रहा था। फ्रान मोनिका को बताता है कि मैं क्लारा को मारना नहीं चाहता था, मैं उसे मारूंगा भी नहीं, तुम उसे बचा सकती हो, इस लोकेशन में जाओ, उसे बचा लो। लेकिन तब तक वहाँ पर एलेक्स आ जाता है और वो फ्रान को पकड़ लेता है। पुलिस को ऐसा लग रहा था कि फ्रान ने ही क्लारा को मारने की कोशिश की है, क्योंकि उसी के पास से क्लारा का बैग और मोबाइल बरामद हुआ था। बट इंटरोगेशन रूम में फ्रान काफ़ी अजीब बर्ताव कर रहा था। वो बता रहा था कि समय ख़त्म होने वाला है, समय ख़त्म होने वाला है। तभी हम देखते हैं एक अजीब सा पेड़ जैसा दिखने वाला चीज़ फ्रान को एकदम आके जकड़ लेता है और फ्रान की मौत हो जाती है। इंटरोगेशन रूम में बैठा हुआ हर एक ऑफिसर, इवन एलेक्स भी समझ नहीं पाता है कि फ्रान के साथ हुआ कैसे, उसका मौत कैसे हुआ। वो अजीब सा दिखने वाला पेड़ सिर्फ और सिर्फ फ्रान को नज़र आया था और किसी को भी नहीं। यहाँ दूसरी ओर मोनिका फ्रान के बताए हुए एड्रेस पर पहुँचती है, जहाँ पर वो एक आदमी से मिलती है। वो आदमी मोनिका को बताता है कि मैं तुम्हारी बेटी की जान बचा सकता हूँ, लेकिन बदले में तुम्हें मुझे कुछ देना होगा। मोनिका राज़ी हो जाती है और बस वो आदमी एक रिचुअल करता है। वो आदमी एक बोल में खून डालकर उस खून को खुद पीता है और फिर मोनिका को पिलाता है। लेकिन वो मोनिका उस खून को पीने के बाद अनकॉन्शियस होने लगती है। तभी वो आदमी अपने हाथ से एक स्पाइडर मोनिका के गले पे उतारते हैं और बस मोनिका बेहोश। मोनिका की आँख खुलती है दूसरे दिन। तभी उसके फ़ोन पर एलेक्स का कॉल आता है और वो दौड़ के हॉस्पिटल आती है। आके वो देखती है कि उसकी बेटी क्लारा एकदम ठीक हो गई है, कोमा से उठ गई है और अपने पैरों पर खड़ी है। डॉक्टर्स बताते हैं कि ये एक मिरेकल है, ऐसा केस लाखों में एक होता है। मोनिका और एलेक्स दोनों ही अपनी बेटी को देखकर काफ़ी खुश होते हैं, लेकिन दोस्तों यहीं से शुरुआत होती है प्रॉब्लम्स की। गाइस, मोनिका को कुछ भी याद नहीं था कि उस रात उस आदमी के पास जाने के बाद क्या हुआ। तो मोनिका हॉस्पिटल का सीसीटीवी फुटेज चेक करती है, जहाँ पर मोनिका ये देखती है कि उस रात वो हॉस्पिटल में वापस आती है, अपने बेटी के रूम में जाती है और उसके चेस्ट पे हाथ रखकर कुछ कर रही थी और बस तभी फुटेज बंद हो जाता है। तब मोनिका उस आदमी के ऊपर रिसर्च करती है, थोड़ी बहुत जानकारी लेने की कोशिश करती है। तभी उसे एक अखिल नामक आदमी का पता चलता है। मोनिका अखिल के घर जाती है और वहाँ पर जाकर वो उस मिस्टीरियस आदमी के बारे में जानकारी लेने की कोशिश करती है। तभी अखिल मोनिका को बताता है कि उसने भी उस आदमी से मदद लिया था और इसका प्राइस काफ़ी हाई है। वो मोनिका को ये बताता है कि तुम्हारी बेटी की जान सिर्फ एक ही शर्त पे बची है कि तुम्हें किसी और की जान लेनी होगी। अगर टाइम आने पर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हारी बेटी मारी जाएगी। मोनिका काफ़ी सोच विचार में पड़ जाती कि शिट, मैंने क्या कर दिया, अब मुझे किसी को मारना होगा। एक दिन मोनिका अपने क्लाइंट के साथ बैठी हुई थी, तभी उसका क्लाइंट का तबीयत अचानक ख़राब होने लगता है और जैसे ही वो अपना हाथ से अपना दवा लेने आता है, उसका दवा नीचे गिर जाता है। मोनिका जैसे उस दवा को उठाने जाती है, वो देखती है कि उसके बाजू में वो स्पाइडर बैठा हुआ है। दोस्तों, वो स्पाइडर एक साइन था मोनिका के लिए कि अब मोनिका को इस आदमी को मारना होगा। लेकिन दोस्तों, मोनिका उस आदमी को नहीं मारती, उल्टा उसे वो दवा दे देती है जिसके कारण वो आदमी ठीक हो जाता है। मोनिका जब चेम्बर से बाहर आती है, वो देखती है पुलिस ऑफिसर ने उसी स्ट्रेंज आदमी को पकड़ लिया है। दोस्तों, कुछ गड़बड़ है। शाम को जब एलेक्स घर से जाता है तब मोनिका और क्लारा घर पे अकेली थी और क्लारा नहा रही थी। तभी उनके घर के बाहर मोनिका को कोई नज़र आता है। अचानक उसके घर का लाइट्स ऑफ हो जाता है और क्लारा बाथरूम के अंदर लॉक हो जाती है। मोनिका जैसे तैसे बाथरूम के गेट को तोड़कर अंदर घुसती है, जाके देखती है क्लारा बाथटब के अंदर डूबी हुई है। वो क्लारा को उठाती है और उसे पकड़कर काफ़ी रोती है। बाहर आकर वो देखती है कि वहाँ पर एक टाइमर रखा हुआ है, जिस टाइमर को जैसे भी करके घुमाने की कोशिश करो बट वो टाइमर बंद नहीं हो रहा। इसका ये मतलब था कि टाइम से पहले किसी ना किसी को मारना होगा। मोनिका काफ़ी डर जाती है और वो क्लारा को एलेक्स के पास लेके आ रही थी और रास्ते में ही मोनिका का ध्यान भटकता है और उसके चक्कर में किसी और गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। मोनिका जल्दी से एम्बुलेंस को कॉल करती है और फिर उस आदमी को बचाने के लिए उसके कार के पास जाती है, लेकिन तभी वो देखती है कि उसके कार में आग बढ़ रही है और वो उस आदमी के पास उसी स्पाइडर को देखती है।
मोनिका काफ़ी डर जाती है और आँख बढ़ने के कारण मोनिका वहाँ से भागती है और तभी कार ब्लास्ट हो जाता है और वो आदमी मर जाता है। दोस्तों, उस आदमी के मरते ही वो टाइमर भी अपने आप बंद हो जाता है। मोनिका इस हादसे के बारे में सब कुछ एलेक्स को बताती है। वो ये बताती है कि मैंने उस आदमी को जानबूझ के वहाँ पर छोड़ दिया, मरने दिया, लेकिन एलेक्स को ऐसा लगता है कि मोनिका स्ट्रेस में होने के कारण ऐसा बात कर रही है। वेल, अब सब कुछ ठीक ही लग रहा था। एक दिन सारे फैमिली मेम्बर्स मिलकर घर पे चिल मार रहे थे। तभी क्लारा बोलती है कि मम्मी घर पर कोई है। एलेक्स अपनी गन लेकर चेक करने जाता है और वो एक आदमी को स्टोर रूम में छिपा हुआ पाता है, लेकिन तभी वहाँ पर शूट आउट होता है जहाँ पर एलेक्स को गोली लग जाती है और वो आदमी भाग जाता है। मोनिका जब एलेक्स की हालत देखती है तो वो क्लारा को स्टोर रूम के अंदर आने नहीं देती, वो अंदर से दरवाज़ा लॉक कर देती है। मोनिका को समझ में नहीं आ रहा था कि एलेक्स को कैसे बचाया जाए, उसे हार्ट पर गोली लगी थी। तभी मोनिका एलेक्स के चेस्ट पर हाथ रखती है और एक रिचुअल करने की कोशिश करती है, जैसा उसने सीसीटीवी फुटेज पे देखा था क्लारा के साथ करते वक्त, और बस एलेक्स की जान बच जाती है। उस रात मोनिका को उस आदमी का कॉल आता है और वो आदमी मोनिका को ये बताता है कि मैं तुम्हारी बेटी को मार दूंगा। दूसरे दिन जब एलेक्स को होश आता है उसे काफ़ी डाउट्स होता है। उसे ये समझ में नहीं आ रहा था कि उसकी जान बची तो बची कैसे, उसे हार्ट पर गोली लगी थी। एक दो दिन बाद मोनिका क्लारा को उसकी स्कूल ट्रिप के लिए जाने को अलाउ कर देती है ताकि वो सेफ रहे, और क्लारा के जाते ही मोनिका उस आदमी के पीछे लग जाता है जो उसकी बेटी को मारना चाहता है। जब वो आदमी एलेक्स को गोली मार के भाग रहा था तब मोनिका ने उसके कार का नंबर देख लिया था और इसी नंबर से मोनिका उस आदमी के घर को ट्रेस कर लेता है। मोनिका उस आदमी का कार में पीछा करती है और वो आदमी क्लारा के स्कूल के बाहर आके खड़ा था ताकि वो क्लारा को मार सके, लेकिन तभी मोनिका गन लेकर उस आदमी के कार के अंदर घुस जाता है और उसे गाड़ी यहाँ से घुमाने को बोलता है। यहाँ दूसरी ओर एलेक्स को पता चलता है कि मोनिका उसका गन लेकर चली गई है, तो एलेक्स मोनिका को कॉल करने की कोशिश करता है लेकिन उसका कॉल नहीं लग रहा था। तो एलेक्स मोनिका को ट्रैक करने की कोशिश करता है। यहाँ दूसरी ओर मोनिका उस आदमी को एक सुनसान जगह लेके जाने की कोशिश कर रही थी। वो कार में उस आदमी को पूछती है कि तुम कौन हो और मेरी बेटी को मारना क्यों चाहते थे। तो वो आदमी बताता है कि उस रात तुमने मेरे भाई को मारने दिया, मैं उसी के साथ उसके कार पे था, लेकिन समहाउ मैं कार से बाहर निकल गया था। तुम मेरे भाई को बचा सकते थे लेकिन तुमने बचाया नहीं। मोनिका बोलती है इसीलिए तुम मेरी बेटी को मारना चाहते हो और तुमने एलेक्स के ऊपर भी गोली चलाई। और तभी मोनिका को शीशे में वही स्पाइडर नज़र आता है। मोनिका को लगता है कि शिट, अगर मैंने इस आदमी को नहीं मारा तो मेरी बेटी की जान चली जाएगी। तो मोनिका उस आदमी को एक सुनसान जगह में लेके जाती है और उसे गन पॉइंट पे खड़ा करती है। वो आदमी मोनिका से उसका गन छीनने की कोशिश करता है लेकिन मोनिका उसे दो गोली मार देती है, एक पेट पे और एक हाथ पे। लेकिन फिर भी दोस्तों वो आदमी मोनिका के ऊपर हमला करके उसे बेहोश कर देता है और उसे मारने ही वाला होता है कि तब तक वहाँ पर एलेक्स आ जाता है।
एलेक्स आकर उस आदमी को एक रॉड में हैंडकफ के साथ लॉक कर देता है और वो मोनिका को अपने साथ लेके जाता है। जाते वक्त वो अपने कलीग को फ़ोन करके ये बताता है कि जिस एड्रेस से मैं तुम्हें कॉल कर रहा हूँ वहाँ पे आओ, यहाँ पे एक आदमी को मैंने गोली मारा है क्योंकि वो मोनिका को मारने की कोशिश कर रहा था। इन सब के बीच क्लारा जो अपने ट्रिप के लिए निकल गई थी, उसकी तबीयत बस पे काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। उसकी टीचर्स को काफ़ी ज़्यादा टेंशन होने लगती है। यहाँ दूसरी ओर जब मोनिका को होश आता है, वो एलेक्स को सब कुछ बताती है, शुरू से लेके एंड तक कैसे उसने क्लारा को बचाने के लिए एक मिस्टीरियस आदमी से डील किया। मोनिका एलेक्स को बताती है, प्लीज़ एलेक्स प्लीज़, मेरी बेटी की जान खतरे में है, हमारी बेटी की जान खतरे में है। अब एलेक्स बताता है कि मोनिका मुझे सब पता है, तुमने कैसे क्लारा की जान बचाई और कैसे मेरी जान बचाई। एलेक्स मोनिका को उसका टाइमर देता है और फिर अपना भी टाइमर दिखाता है और ये बताता है कि आज से दस साल पहले जब क्लारा हॉस्पिटलाइज हुई थी तब उसकी जान बचाने के लिए मैंने भी उस मिस्टीरियस आदमी से डील किया था। लेकिन एलेक्स मोनिका को ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि देखो मोनिका, अपनी बेटी की जान बचाने के लिए हम लोग ऐसे ही किसी राह चलते आदमी को नहीं मार सकते, ये गलत बात है। मोनिका देखती है कि उसका टाइमर चल रहा है, मतलब अगर उसने किसी को नहीं मारा तो क्लारा मर जाएगी। मोनिका गन लेके वहाँ से निकलने की कोशिश कर रही थी, तभी एलेक्स उसे बताता है कि ठीक है, अगर तुम्हें किसी को मारना है तो तुम मुझे ही मार लो और अपनी बेटी को बचा लो। तभी एलेक्स के ऊपर वही स्पाइडर आता है और मोनिका को लगता है कि अगर मैंने एलेक्स को मार दिया तो शायद क्लारा बच जाए। लेकिन दोस्तों मोनिका एलेक्स को नहीं मारती। वहाँ क्लारा, जिसे उसके टीचर ने हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया था, उसकी ओर अजीबोगरीब पेड़ बढ़ रहे थे जो इससे पहले हम लोग फ्रान के पास देखे थे। वो पेड़ क्लारा को जकड़ने ही वाले थे कि बस एम टाइम पे वो रेत का टाइमर रुक जाता है। उसका रीज़न ये था कि जिस आदमी को मोनिका ने उस सुनसान रास्ते पे गोली मारा था और एलेक्स ने उसे हैंडकफ लगा के वहाँ पे बांध दिया था, वो आदमी मर चुका था। जब एलेक्स और मोनिका दोनों को क्लारा के बारे में पता चलता है और वो लोग हॉस्पिटल में आते हैं तो वो क्लारा को बिल्कुल सेफ दिखते हैं। बस इसी के साथ ये फिल्म यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी El pacto फिल्म की कहानी। दोस्तों ये फिल्म मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी है और मैं इस फिल्म को पाँच में से थ्री स्टार्स दूंगा। अगर आप लोगों को ये मूवी देखनी है तो आपको ये मूवी इंग्लिश सबटाइटल के साथ मिल जाएगी, आप आराम से देख सकते हो, समझ पाओगे। और हाँ, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक भी दे दे। बस मिलता है किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a nice day.